बहुत ही जाइकेदार और लजीज मटन शामी कबाब की रेसिपी बनाते हैं शामी कबाब ऐसे बनाएंगे जिने आप महीने भर के लिए फ्रीजर में स्टोर भी करके रख सकते हैं शामी कबाब बनाने के लिए मटन को हम प्रेशे कूकर में पकाएंगे एक किलो मटन है, इसके मैंने मीडियम साइस के पीसिस कर लिये है इसमें डालेंगे धाई सो ग्राम दाल, चने की डाल को मैंने आठ घंटे के लिए भिगो कर अच्छी तरह से दो लिया है दाल डालने के बाद इसमें डालेंगे एक मीडियम साइस की प्याज स्लाइसेज में कटी हुई अदरक का टुकड़ा है ये दो इंच का 15-20 लेसन की कलिया डाल लेते हैं अब शामी कबाब के लिए एक स्पेशल मसाला हमें बनाना है इसके लिए लेंगे दो चम्मच जीरा, दो चम्मच है धनिया, आदा चम्मच लेंगे काली मिर्च, दो है काली बड़ी इलाईची, पांच है हरी इलाईची, दस है लौंग, दो छोटा दारचिनी का टुकड़ा डालेंगे और एक डाल लेते हैं तेज़ पत्ता और 6-7 सूखी तीकी वाली लाल मिर्च डालेंगे, ये मसाले को हम दरदरासा ग्राइंड कर लेते हैं अब इसमें हरी इलाईची और काली बड़ी इलाईची के जो बड़े बड़े चिलके हैं ये हम निकालकर अलग कर लेते हैं इस मसाले को डाल लेंगे प्रेशर कूकर में, सारा मसाला डालने के बाद इसमें डालेंगे एक चमच हल्दी का पाउडर, नमक एक चमच मैं इसमें डाल रही हूँ, बाद में जरूरत पड़े तो हम और नमक इसमें डाल सकते हैं, एक कप पानी डालेंगे, बहुत जादा पा गखने के अगर आप देखें के पानी है प्रश सपूकर मेंता हम फ्लीम को हाइ कर लेंगे इसका सारा पानी सुखा लेते हैं पानी सूपऩारे इसके बाद और मट्ण के मिक्सचर को निकाल लेंगे एक बड़ी सी प्लेत में इस तरह से अब कोई मैशер और अच्छी तरह से मटन और दाल को मैश कर लेना है हमें आप चाहें तो इसे मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड भी कर सकते हैं वो आसानी का काम रहेगा कबाब तो नर्म बलायम बनेंगे पर रेशेडार नहीं रहेंगे तो यह मिक्सर अच्छी तरह से मैश हो चुका है अ आदा चमच डाल लेते हैं गरम मसाले का पाउडर नमक थोड़ा से मैश में डाल रही हूं करीब आदा चमच आप मिक्सर को टेस्ट कर लें और अपने हिसाब से नमक इसमें आड कर सकते हैं थोड़े से बारिक चौप किये हुए धन्ये के पत्ते डालने के बाद सारी चीज कराने के लिए करें यहां कुलिए हैं उसने रिपस्टे करें यहां करना का ओचर लिए घृते घुटाथे ऑपन के दो सब्सक्कित करने के यह हैं ख違ान हैं प्यास लच्षे पुदीना और हरी चटनी के साथ यह मज़िदार क्मच दे चाया secondo बाब को आप सर्फ कर लीजिए